हेलो विवार्ज, विलकम टू माई चैनल तेगुक एफएफ इंदेक्स पलान आज मैं आप लोग कैसा शया काने वाली हूँ तेगुक फैन्फिक्शन हुएने हार्थ तो फॉल इन लब उते बुलिवाए तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे जेके और त्यांग दोनों ही साथ में बहार निकलने के बाद देखते हैं कि उसकी ममिया टेबिल में खाना सजा रहे है जेके बहुत ज़धा शौक हो जाते है त्यांग भी और बोलते हैं आप लोग यहाँ पे क्या कर रहे होँ और कब आये और आप लोग को किस ने इस घर में इस तरह से घुसने की पर्मिशन दिया हां मम्या कहते हैं मिस्स जियोन और मिस्स कीम कहते हैं हमें किसी की पर्मिशन की जरुद है क्या किस तरह की की बात कर रहे हो तुम तुम दोनों जब से इहा पे रहना शुरू किया है हम ल लोगों ने सोचा कि तुम लोगों साथ के मिल लेते हैं लेकिन तुम दोनों को प्यार करने से फूर साथ मिले तब ना जेकी की ममी जेकी को कहते हैं तुम तो ऐसा एक्ट कर रहे थे कि तुम त्यांग से कितना नफरत करते हो उसके साथ नहीं रहना चाह रहे थे और देखो अ हमारे बात को सुनते ही नहीं थे त्यांग की मामे कहते है मिसेज जियोन आप जेके को माड़ा दिये मुझे मेरी जेके बहुत पसंद है और आप जेके को इस तरह से माड़ा दिये थे क्या वो मुझे बहुत अच्छा लगता है मेरा हैंडसम लड़का कितना होट है मेरा बेट त्यांग कहते हैं मम्मी आप जेकी की तारीव कर रहे हो और मैं क्या आप खुद की बेटे को भूल गए हो क्या तो फिर मिसेज जियोन कहते हैं त्यांग बेटा तुम अपने मम्मी को छोड़ो मेरे पास आ जाओ क्योंकि मुझे तो तुम जादा पसंद हो जेकी बोलते हैं मम्म मैं यहाँ पे हूँ मेरे सामने यह बोल रहे हो मेरे सामने बोल रहे हो कि आपको त्यांग पसंद है तो मैं आपका कौन हूँ हाँ खुद की बेटे को छोड़के त्यांग की तारिफ कर रहे हो यहाँ पर मिसिस जियोन किम त्यांग की तारिफ कर रहे थे और मिसिस किम जेकी की तारिफ कर रहा था एक दोनों तो एक दुस्टी की बेटे को छोड़के किसे और का ही तारिफ कर रहे थे तो वो दोनों नाराज होने के एक्टिंग करते है बात में वो दोनों हसने लगते है त्यांग की ममी और जेकी की ममी बोलते हैं तुम दोनों पागल हो गए हो क्या अभी तो लड़ रहे थे अब हस की रहे हो जेकी की ममी जब एबात बोलते हैं त्यांग की मामे कहते हैं ए दोनों हमें बुद्धू बना रहे हैं तुम दोनों को क्या लगा सिर्फ तुम दोनों ही चालक हो और हम लोग को कुछ नहीं पता हम दोनों ही नाटक कर रहे थे हम दोनों तुम दोनों से बहुत ज़ता प्यार करते हैं त्यांग की मामे एबात बो हो जाए त्यांग जरसक खुबसूरती मैंने अभी तक नहीं देखा है जेके कहते हैं आप दुबारा से उसकी तारीफ करना शुरू कर दिया है आप मुझे बिल्कुल प्यार नहीं करते हो ठीक है मैं आंट के पास चला जाता हूं और किम्द्यों की मामे को गले लगा लेते है त्यांग बोलते हैं तुभी ठीक है मैं भी अपनी मादरी लगा के पास चला जाता हूं और वो जाके जी उनकी मामे को गले लगा लेते हैं इस सब लोग बहुत ज़दा खुश थे तो उन दोनों की डैड खर बापस आ गये हैं और बोलते हैं क्या बात है यहाँ पे बहुत उनकी माम एबात सुनके बहुत ज़दा इमोशनल और खुश हो जाते हैं जब जेके ने उनको माम कहा वो बोलते हैं तुमने क्या कहा मुझे माम कहा जेके बोलते हैं हाँ आप भी तो मेरा माम ही हो तो वो और भी ज़दा इमोशनल हो जाते हैं और जेके को हक कर लेते हैं औ मैंने आपको कुछ ऐसा कह दिया है जिससे आपको बुरा लगा सच बताईए मैं आपको कुछ गलत कह दिया क्या वो कहते हैं नहीं मैं तुम्हारी बातों से इमोशनल हो गया क्योंकि तुमने मुझे मुझे मौम कहा ना तुम मुझसे गुसा तो नहीं हो जेके कहते हैं बिलकुल नहीं मैं आपसे गुसा क्यों होगा त्यां की मौम कहते हैं वो इसलिए क्योंकि मेरी बज़े से ही हम लोग कुरिया चले गए थे क्योंकि मैं नहीं जीत किया था कुरिया जाने के लिए और त्यांग को भी मेरी बज़े से हाँ से जाना पड़ा और तुम उसे नाराथ हो गए थे सब कुछ मेरी बज़े से हुए थे तो मैं तुम से माफी माँगना चाहूँगा जे के उनको रोकते हैं और बोलते हैं बिल्कुल नहीं आप हमसे बले है आप मुझे माफी क्यों माँगेंगे बिल्कुल असा नहीं करेंगे आप ठीक है आप मुझे जितना चाहिए प्यार देजिए और बलेक्सिंग्स उसके अलावा हमें और कोछ नहीं चाहिए या पर त्यांग को भी और मिसिस जियोन त्यांग को कहते है मिरा त्यांग तो इतना अच्छा है कि वो मुझे पहले से ही मॉम कहते है इसलिए तो मैं उसको इतना ज़्दा प्यार करता हूँ तुमारा त्यांग बहुत ज़्यारा है मिसिस किम बोलते है हम जानते है लेकिन जेके भी कुछ कम नहीं और एदो आदमी जो जेके और त्यांग की डैट है वो लोग बोलते है इन औरतों की बात कभी खतम ही नहीं होते है यार बाहर जाने से पहले भी बात कर रहे थे बापस आ गए अभी देखो आभी भी इन लोगों की रोना धोना शुरू हो गए है कभी भी मुँबंद नहीं रख सकते है क्या जी उनकी मम्मी गुसा होके भूते है क्यों मुँबंद करे हम गुंगे है क्या आप लोग को बात करना नहीं आते है तो हम क्या करे आप लोग भी कम बात नहीं करते हो बहुत जादा बात करते हो लेकिन औरतों की बात आप लोग को समझ में नहीं आते हैं इसलिए आप लोग इतना ज़ो तक चर जाते हो मिसिस किम कहते है तुमने सही कहा ए लोग तो बात ये करते हैं हमेशा बक्वाज वाली कभी अच्छे बाते किये है क्या जो औरतों की बातों को समझेंगे ओरते तो हमेशा अच्छे बाते करते हैं और important बात करते हैं ये लोग हमेशा बेकारवडी बात करते हैं इन लोग की बातों में कोई logic धी नहीं होते है और ये लोग बोलते हैं لو भाई कौन बोल रहे हैं जिसके पस दिमाग नहीं और ए दोनों औरते गुसा हो जाते है और उन लोग के सा जगड़ा काने लगते है जेके और त्यांग एस सारी चीजों की मजा ले रहे थे त्यांग तो कैमेरा से इन लोग की एस सारी हरकतों को वीडियो कर रहे थे जेके आचानक त्यांग को किज़कि एक कौनार पे लेखा जाते है और त्यांग को किस करना शुरू करते हैं त्यांग बहुत ज़दा शौक हो जाते हैं कि अचानक जेके को क्या हो गया सब लोग यहाँ पे है और उसको कॉर्णार पे लेका आया है किस काने के लिए जेके उसको किस किये जा रहे थे द्यांग भी उसको नहीं रुक रहे थे उसको भी अच्छा लग रहा था और यहाँ पे इन दोनों की पैरेंट्स जगरा करने में इतना ज़दा बिजी हो गए है कि बच्चों की तो ख्याली नहीं कि यह दोनों कहा चले गए और यह दोनों भी इन दोनों की जगरा की बहुत ज़दा मज़े ले रहे थे यहाँ पे एक दूसरे को किस कर रहे थे आखे में जब इन दोनों की जगरा खतम हुआ तो बोलते हैं यह दोनों कहा चले गए खाना ठंडा हो रहे है त्यांग जोन कुक तुम दोनों कहा हो जल्दी से आओ तुम दोनों क्या करने के लिए चले गए हो हाँ त्यांग अचनाक से जीके को धक्का देते हैं और जीकी बोलते हैं ऐसा क्यों क्या मेरा मन था तुम्हें किस काने का तुमने मुझे अलाक क्यों किया खुद से क्या तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा था क्या वो गुसा हो के बोलते है त्यांग कहते है नाराज मत हो क्योंकि हम दोनों को बुला रहे है और आप हमें जाना चाहिए तुम तुम मेरी होडो की ऐसी हलाक कर दिया है कि मैं सब के सामने कैसे जा पाऊंगा जेके कहते है तो भी ठीक है मार्क्स पहन लो त्यांग कहते है अगर मैं मार्क्स पहन लोंगा तो खाना कैसे खाऊंगा सब लोग के साथ ब्रेक्फास्ट भी दो खाना है और उसकी bottom lip पे एक bite करते हैं, फिर उसको छोड़ देते हैं, और बोलते हैं, एक पहली गलती है तुम्हारी, दूसरी बार एक गलती नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैंने अभी तक किसी को kiss नहीं किया था, सिर्फ मैंने तुमसे ही kiss किया है, तुम्हारे साथ ही, किसी और के साथ नहीं, वो पहला kiss, जो हम दोने बचपन में किया था, तब ही मैंने तुम्हें first kiss किया था, और मेरा second kiss, जो मैंने अपनी बार्डे पे तुम्हें किया था, तो मैंने किसी और को kiss कभी नहीं किया है, क्या तुमने तुमने तुने ही किया, जब कोडिया गए थे, त्यां कहते ह कभी नहीं मैंने कभी किसी को किस नहीं किया है सिर्फ तुम्हारे अलावा लेकिन जेके तुमने उस दिन मुझे किस किया हाँ तो जेके बोलते है इसमें मेरी गलती क्या है वो रूल से सबको करना था तो हम दोनों की भी करना होगा तो इसलिए मैंने कर दिया त्यांग कहते हैं लेकिन तुम तो नहीं जानते थे कि मैं ही ती ती हूँ तो जेके बोलते हैं लेकिन तुम त्यांग तो हो ना और मुझे तुम्हारा नाम पता है लेकिन मुझे यह नहीं पता था कि तुम मेरा ती हो मेरा ती थी लेकिन हाँ उस दिन हम दोनों को किस काना पड़ा एक रूल्स की बज़े से लेकिन मैंने जब तुम्हें किस किया तब तुमने भी मुझे नहीं रोका क्या तुम मुझे जान पोच की नहीं रोक रहे थे क्योंकि तुम्हें पता था कि मैं कौन हूँ और हम दोनों की रिष्टा क्या है त्यांग कहते हाँ मैंने तुम्हें इसलिए नहीं रोका क्योंकि मुझे अच्छी तरह से पता है कि तुम मेरा जेके हो और मैं तुम्हें अच्छी तरह से पहचानता हो मैंने तुम्हारी every photos मेरे पांस रखा है बचपन से लेकर अभी तक तुम्हें तुम्हें कैसे न पहचानता और तुम मुझे किस कर रहे हो तुम्हें इस मौके को कैसे गवा देता जेके कहते है मैं तुम्हें किस किया तुम्हें पता है तुम्हें किसकाने का पहले मन तो नहीं था लेकिन जब मैंने तुम्हारी होटो के साथ अपना होट एटाच किया मैं खुद को अलग ही नहीं कर पाया पता नहीं क्या एट्राक्टिव है क्या ऐसा हो गया है कि मैंने खुद को रोगी नहीं पा रहा था और तुम्हें किस की जा रहा था और जब देखा तुम भी नहीं रूक रहे थे और हम दोनों की भी किस होती जा रहे थे जेकी की मॉम आके बुलते हैं तुम दोनों यहां पे हो, गपे लड़ा रहे हो तुम दोनों की कोई और काम नहीं है न कब ब्रेक्वस्ट करोगे, कितना टाइम हो गए है जल्दी से आओ, और खाना खाते है साथ में मेरा बेटा मुझ पे गए है और मिसिस कीम कहते है और मेरा बेटा मुझ पे गए है जेकी और बीकी डैड बोलते है कि तो फिर हम दोनों का क्या, हां? तुम्हारा बेटा तुम पे गए है तुम बोलते हो तुम्हारा बेटा तुम पे गए है तो हमारे उपर कौन गए है हमारे उपर कोई नहीं गए है क्या? सिर्फ तुम दोनों की उपर ही गए है हमारी कोई खुबिया तो होंगे ना उन दोनों की बीच या फिर नहीं जेकी की डैर जेके को बोलते है क्यों बेटा तुम्हारे अंदर ऐसा कोई खुबिया है जो मुझ में है तो जेके कहते हैं है ना आप टॉपर थे मैं भी कॉलेज टॉपर हो तो आप पर ही तो गया क्योंकि मॉम तो पढ़ाई में बिल्कुल आच्छा नहीं था डैर उसके मॉम कहते है नालाइक तु तेरी बाप के साथ मिलके मेरा मज़ग कुड़ा रहे है क्या तुझे तो मैं जेकी की डैर कहते हैं हेई मेरे बेटे को हाथ मत लगाना बनना बहुत बुरा हो जाएगा जेकी की मॉम कहते है क्या करोगे तुम तो फिर तुम ही दो लागा देता हूँ मैं जेकी की डैर कहते है देखा कैसी ओरत है किस तरह के बात कर रहे है अपनी हस्बिन को माना चाहते है तुम अपना तमीज भूल गया हो क्या अभी भी पहले जैसा ही हो बिल्कुल एक दूसरे से लड़ते रहते हो लेकिन प्यार भी उतना ही ज़्यादा करते हो तो मिस्टर जिवन बोलते है अगर प्यार नहीं करता तो फिर मेरा बेटा जेके कहा से आता और यह सब लोग हसने लगते है साथ में ब्रेकपाच कर रहे थे तो इन दोनों की होटों की हाला ऐसे भी बहुत ज़दा खराब थे त्यांग की होट तो और बहुत ज़दा खराब थे क्योंकि जेके ने कुछ दिर पहली बाइट किया है तो यहाँ पे मिस्टर कीम बोलते है मेरे बेटे की होटों पे क्या हुआ मिस्टर जीयोन आपकी बेटे ने मेरे बेटे को कही का नहीं छोड़ा है तो इन दियांग शर्मा जाते हैं और बोलते है डैट आप कैसे बाते कर रहे हो मिस्टर कीम कहते है आप भी न, इस तरह के की बाते कोई करता है क्या, चुप हो जाएए मिसेज जीन कहते है, मेरा बेटा मुझे गए है इसलिए कोई बात नहीं, इन दोनों को इस सब कुछ करने दीजिए अभी तो उमार है, इस सब कुछ करने की Mr. Joon कहते हैं क्यों क्या हम बुड़्े हो गए है और तुम्हें देखना है हम क्या कर सकते है और फिर Mr. Joon कहते हैं आप ज्यादा कर रहे हो आपको तो बाद में देखते हैं हम इस सब लोग अपने बातों में लगे रहे थें फिर सब लोग breakfast कहते हैं साथ में बहुत ज़दा खुश लग रहे थे सब तो इन दोनों की पैरेंस यहां से जाने लगते हैं और इन दोनों को बोलते हैं तुम दोनों साथ में रहना जितना चाहें मर्जी लेकिन शादी बहुत जल्ड कराने वाले हैं जेके और भी बोलते हैं हमें कोई पॉब्लिम नहीं चाहे जितनी जल्दी शादी हो जाए हमाई लिए तो अच्छा ही है त्यांग तो खुश हो जाते हैं क्योंकि उसका मन में तो एक कपसे है जेके के साथ शादी करने का खुआप तो कपसे देखा है त्यांग ने और जेके बोलते हैं मुझे भी कोई पॉब्लिम नहीं मैं भी त्यांग से शादी करना चाहता हो क्योंकि मुझे त्यांग बहुत अच्छा लगता है और मैं उससे इतना ज़दा प्यार करता हूँ मैं उससे अलग नहीं रह सकता हूँ इतने साल मैं उसे दूर रहा, सिब मैं ही जानता हूँ, मुझे कितना तकलिफ हुआ उससे दूर रहने में, मैं उससे और नहीं दूर रह सकता हूँ, मुझे त्यांग चाहिए, किसी हलत में इस बर मैं त्यांग को जाने नहीं दूँगा मॉम त्यांग की मॉम को बोलते है त्यांग की मॉम कहते है नहीं बेटा इस बर त्यांग तुम्हें छोड़के कहीं नहीं जाएगा त्यांग सिर्ब तुम्हारा है और तुम दोनों जितना चाहे साथ में रहो हमें कोई पॉब्लिम नहीं तुम दोनों की शादी बहुत जल्द करा दिया जाएंगे और जहां भी जाना है साथ में ही जाना हानीमून पे ठीक है जेके और त्यांग बहुत ज़्दा खुश हो जाते हैं और फिर यह सब लोग उन दोनों को अलवीदा बोलके यहां से चला जाते हैं अब बोलते हैं ठीक है आच्छे से रहना ठीक है जेके बोलते हैं ठीक है अप लोग जल्दी से जाओ हमें कुछ करना है जेकी की मॉम कहते हैं बेशराब हमें भागाने के लिए कितना ज़दा बेतव हो रहे हो तुम ऐसा क्यों? अगर हम यहाँ पे रहते हैं तो तुम्हें कोई पॉब्लिम है क्या? नहीं हम नहीं जाने वाले हैं जे केते हैं मॉम क्या कर रहे हो? जाओ भी हमें स्टडी करना है कल कॉलेज में हमें अच्छे से होमार्क देना है तुम लोग की बज़े से होमार्क नहीं कर पा रहे हैं आप जाओ यहाँ से और त्यांकी मॉम के कहते हैं मॉम प्लीज आप इन लोग को लेगा जाएं यहाँ से त्यांग की मौम जेकी की फुरहेट पर किस करके बोलते हैं ठीके बिटा अच्छे से रहना ठीके और इस्टडी अच्छे से करना दोनों को टॉप करना है और हम तो भूली गए थे कंग्रैचुलेशन तुम दोनों को तुम दोनों ने टॉप किया है कॉलेश पे इसके लिए एक पार्टी तो ज़रूर बनते है तो बहुत जल्द तुम दोनों की इस खुशी पे एक पार्टी देंगे हम ठीक है जहापे तुम अपनी सारी दोस्तों को बुलाना जेके और त्यांग कहते हैं ठीक है और फिर बोलोग चला जाते हैं ये चारोया से जाई ही रहते कि द्यांग जेके को किस कर लेते हैं और बोलते हैं तुम तब मुझे बहुत ज़्या किस कर रहे थे ना जान बूच के ऐसा कर रहे थे ताकि सब लोग हमारा मजग कुड़ा पाए और आप देखो मैं तुम्हारा क्या हालात करता हूँ ये बोले के जेके को किस कर रहे थे कि द्यांग की मॉम और जेकी की मॉम बापस आ जाते हैं और बोलते हैं सौरी बेटा मैं मेरा फोन लेलना भूल गया था तुम दोनों कंटिनियो करो ठीक है ये बाद जेकी की मॉम बोलते हैं और फिर त्यांग की मॉम को बोलते हैं कि देखा तुम्हारा बेटा भी कुछ कम नहीं एक इस पे गए है हाँ त्यांग की मॉम बोलते है ये भी मुझ पे ही गए है और फिर ये दोनों हर्ज देते हैं और यहां से चला जाते हैं तो इस पार्ट को यहां पर खतम कर रहे हैं तो नेक्स पार्ट के लिए इंटेजर करना और अच्छे लगए तो लाइक कमेंट शेयर कर देना और सब्सक्रेब कर देना थेंक्यू सो मच